नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का प्लेटफॉर्म पर आपके Pariksha Plus पर। दोस्तों जैसा कि आप सभी को बहुत ज़्यादा इंतजार था, अभी सुबह ही विज्ञापन जो अखबार की कटिंग थी डाली गई थी, जिसमें आप सभी को मालूम था कि राजकीय प्रवक्ता के लिए उत्तर प्रदेश में बहुत ज़्यादा VACCANCY आ रही है। चौदह सौ तिहत्तर पदों के बारे में वहां पर उल्लेख था। वो विज्ञप्ति लोक सेवा आयोग के द्वारा जारी कर दी गई है। बहुत सारे बच्चों की सुबह से इंक्वायरी आ रही थी, सर इसका SYLLABUS क्या होगा, क्या बदलाव होगा। हमने सुबह ही यह स्पष्ट कर दिया था कि इस बार कहीं ना कहीं जो पुरानी VACCANCY आपके तरीके चल रहे थे, जो परीक्षा का अभी तक पैटर्न रहा है उसमें बदलाव होगा और बदलाव हो चुका है। लोक सेवा आयोग के द्वारा अभी अभी विज्ञप्ति जारी की गई है और इसमें सारी बातें आपकी स्पष्ट हो चुकी हैं। अब जो परीक्षा है, अभी तक जिनका बहुत ज्यादा डर होता था, स्क्रीनिंग के बाद अभी तक आपका इंटरव्यू होता था, वो चीजें हट के अब प्रीलिम्स और मेंस आ चुकी हैं। मतलब आपके लिए बहुत अच्छी चीजें यहां पर आ चुकी हैं। तो सारे लोग फटाफट जो है इस वीडियो को लाइक करते रहिएगा, शेयर करते रहिएगा। बहुत सारी इंफॉर्मेशन मैं आपके सामने बताने जा रहा हूं जो कि आपकी इस परीक्षा के लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। सबसे पहले तो आपको ध्यान देना है, ये जो पद आया है आपका, इस पद में अगर बात किया जाए तो ये इसमें प्रवक्ता हैं आपके राजकीय स्तर के, और दोनों के दोनों, ठीक है, पुरुष और महिला दोनों के लिए निकला हुआ है। और ये जो परीक्षा है आज से ही आवेदन बाईस तारीख से आपके शुरू हो चुके हैं। बाईस बारह से आज से आवेदन इसका शुरू है और इसकी अंतिम तिथि आपकी अट्ठारह एक तक है, ठीक है, जनवरी अपना अट्ठारह जनवरी तक इसकी लास्ट जो आपकी डेट है, और वो भी जो है शुल्क जमा करने की सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण यही है। और दूसरी चीज जो फाइनल सबमिशन होता है वो डेट आपकी बाईस एक तक है, इसको ध्यान रखिएगा। तो बाईस बारह से ही इसकी डेट शुरुआत हुई है और अगले एक महीने तक जानी है, इसको बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा। अब इसमें जो चीजें आपकी जरूरी हैं उनके बारे में डिस्कस करते हैं। यहां पर जो चीजें कही गई हैं कि क्या क्या कौन कौन एलिजिबल है, किसके लिए क्या आपकी आयु सीमा होनी चाहिए, कौन से विषय होने चाहिए, प्रारंभिक परीक्षा में क्या चीजें पूछी गई हैं, इन तमाम चीजों पर हम बहुत अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं। बहुत कंसंट्रेट माइंड के साथ देखेगा कि क्योंकि इसमें बदलाव हुआ है और बदलाव में सबसे अंतिम स्तर तक आपको देखना है क्या चीजें कैसे कैसे आपके लिए सबसे ज्यादा अहम होंगी। तो इसमें आवेदन आपका आज से ही शुरू हो चुका है, वहां पर आपको स्पष्ट दिख रहा होगा, मैं जो बता रहा हूं उसको बहुत अच्छे से ध्यान दीजिएगा। और ये आपकी UPPCS की वेबसाइट से शुरू होगा, यूपीपीएससी डॉट जो है यूपी डॉट एनआईसी पर आप जाएंगे, वहां पर इसकी लिंक दी हुई है और वहां से आप इसको कर सकते हैं, मतलब अप्लाई वहां से करना है। और चीजों के बारे में अगर बात करें इसमें क्या क्या महत्वपूर्ण बनता है तो सारे लोग ध्यान दीजिए। इसमें सबसे पहले तो रजिस्ट्रेशन आपका वहां से होगा, जो शुल्क वगैरह है नाम मात्र का रखा गया है, ठीक है, शुल्क वगैरह सारी चीजें नाम मात्र की हैं, ये चीजें आप वहां से देख सकते हैं। सौ रुपए आपका है और पच्चीस रुपए उसके साथ अन्य चीजें जोड़ी गई हैं, एक सौ पच्चीस रुपए जनरल वालों के लिए, अनारक्षित वालों के लिए, और चीजें बहुत कम कम है। आइए मुख्य बातों पर हम ध्यान देते हैं, कितने पद आए हैं, क्या चीजें कैसे हैं, तो ध्यान दीजिए सारे लोग। अगर पदों की संख्या बात किया जाए तो यहां पर पुरुष वर्ग और महिला वर्ग के लिए दोनों के लिए अलग अलग पद हैं। पुरुष शाखा के बारे में अगर बात किया जाए तो कुल पदों की संख्या नौ सौ आपकी कितनी है, इक्यानवे रिक्तियां पुरुष वर्ग के लिए हैं और चार सौ बयासी नौ सौ इक्यानवे किसके लिए हैं? पुरुष वर्ग के लिए, जो मेल कैटेगरी के अभ्यर्थी हैं उनके लिए है। और चार सौ बयासी जो रिक्तियां हैं ये फीमेल के लिए हैं, ध्यान रखिएगा। टोटल पदों की संख्या चौदह सौ तिहत्तर है और अभी भी यह लिखा हुआ है कि ये समय अनुसार बढ़ाई जा सकती है या घटाई जा सकती है, मतलब बढ़ने के भी चांस हैं। अगर देखा जाए कि जो आपके पुरुष शाखा है इसमें किस विषय के लिए कितने पद हैं, तो ध्यान दीजिए हिंदी के लिए अट्ठानवे कुल पद हैं, ठीक है, अंग्रेजी के लिए सौ पद हैं, भौतिक विज्ञान के लिए एक सौ पांच हैं, रसायन विज्ञान के लिए एक सौ छह हैं और जीव विज्ञान के लिए सबसे ज्यादा पद हैं एक सौ सैंतीस पदों हैं जो पुरुष शाखा है। और गणित के लिए एक सौ बत्तीस पद हैं, संस्कृत के लिए छियालीस हैं, अर्थशास्त्र के लिए छप्पन हैं, नागरिक शास्त्र के लिए सैंतालीस हैं, भूगोल के लिए साठ पद हैं, इतिहास के लिए बयालीस पद हैं, तीस आपके समाज शास्त्र के लिए हैं, शिक्षा शास्त्र के लिए एक पद है और उर्दू के लिए बीस है, वाणिज्य के लिए मतलब जो बीकॉम है कॉमर्स वाले हैं उनके लिए ग्यारह, मतलब नौ सौ इक्यानवे कुल पद हैं आपके पुरुष शाखा के लिए, ठीक है। जीआईसी जो आपका होता है उसके लिए नौ सौ इक्यानवे है, इसको ध्यान रखिएगा। और अनारक्षित वर्ग में अगर इसमें बात करेंगे तो चार सौ पद है नौ सौ इक्यानवे में अनारक्षित के लिए। ई डब्ल्यू एस वालों के लिए अट्ठानवे पर जो है पद हैं, इसको ध्यान रखिएगा, ई डब्ल्यू एस वालों को मौका मिल रहा है। और जो आपके अन्य पिछड़े वर्ग हैं उनके लिए इसमें दो सौ पैंसठ सीटें हैं, अनु जो अनुसूचित जाति है इसके लिए दो सौ दस सीटें हैं और अनुसूचित जनजाति के लिए अट्ठारह सीटें हैं। तो ये नौ सौ इक्यानवे पदों का विवरण है पुरुष शाखा के लिए। अगर महिला शाखा की बात किया जाए तो महिला शाखा में कुल पदों की संख्या आपके चार सौ बयासी है, ध्यान दीजिएगा सारे लोग, ठीक है, चार सौ बयासी कुल पद हैं। इसमें भी आपके सोलह विषय के अलग अलग प्राध्यापकों के लिए यह विज्ञापन मांगा गया है प्रवक्ताओं के लिए। हिंदी के लिए कुल पदों की संख्या इक्कीस है, अंग्रेजी के लिए बाईस है, भौतिक विज्ञान के लिए सत्तावन है, रसायन विज्ञान के लिए उनसठ पद हैं, जीव विज्ञान के लिए इक्यानवे हैं। सबसे ज्यादा महिला में एक सौ सैंतीस पद आपकी गणित के लिए है, सबसे ज्यादा इसमें है। और इस बार का जैसा syllabus है ना प्रीलिम्स का, अभी आगे पता चलेगा, बहुत अच्छा रोल प्ले करने जा रहा है। जो चीजें टीम आपके साथ लेकर आगे उतरेगी। संस्कृत के लिए तेरह पद हैं, अर्थशास्त्र के लिए दस पद हैं, नागरिक शास्त्र के लिए पंद्रह पद हैं, भूगोल के लिए चौदह हैं, इतिहास के लिए पंद्रह हैं, समाजशास्त्र के लिए अट्ठारह हैं, शिक्षा शास्त्र के लिए चार पद हैं और उर्दू के लिए पांच हैं, वाणिज्य के लिए एक पद है, गृह विज्ञान के लिए आपका दस पद है। कुल चार सौ बयासी हैं, जिनमें से अनारक्षित दो सौ तीन पद हैं। महिला शाखा में चार सौ बयासी कुल पद हैं, उनमें से अनारक्षित, ठीक है, सामान्य वर्ग जिसको बोलते हैं, इसमें से दो सौ तीन पद हैं। ई डब्ल्यू एस वालों के लिए इसमें भी मौका है, बयालीस पद हैं। और साथ ही साथ जो अन्य पिछड़ा वर्ग है उनके लिए एक सौ तीस सीटें निर्धारित हैं और अनुसूचित जाति के लिए एक सौ एक है, अनुसूचित जनजाति के लिए छह पद हैं। ये चार सौ बयासी पद जो महिला शाखा के लिए हैं उनके बारे में रही। अब इसमें आगे बढ़ते हैं, अन्य चीजों के बारे में बात करें तो अन्य चीजों में ध्यान दीजिए, जो इसमें अगर बात किया जाए कि क्या चीजें कैसे कैसे आरक्षण मिलना है, वो यहां पर स्पष्ट की गई है स्थित कि किस याचिका संख्या में कौन सा निर्णय आया था, वो उस आधार पर आपको आरक्षण दिए जाएंगे। दूसरी चीजें इसमें अब हम बात करते हैं कि अगर बात किया जाए कि इसमें किस विषय के लिए क्या योग्यता मांगी है, सबसे बड़ा सवाल आप सभी का यही रहता है कि इसके लिए कौन लोग एलिजिबल हैं। तो एलिजिबिलिटी वही है आपकी जो चीजें अभी तक हमें देखने को मिल रही थी, पीजी आपका मांगा हुआ है। अब इसमें बात करते हैं कौन कौन से में क्या क्या चीजें हैं, तो ध्यान दीजिए। सबसे पहला जो आपका पद है प्रवक्ता पुरुष या महिला समाजशास्त्र या भूगोल के या अर्थशास्त्र के लिए, ठीक है। तो इसमें अगर बात किया जाए तो ऐसे लोग जो प्रवक्ता के लिए अप्लाई कर रहे हैं कौन कौन से आपके विषय के लिए, समाजशास्त्र के लिए, भूगोल के लिए, अर्थशास्त्र के लिए, इतिहास, नागरिक शास्त्र, भौतिक शास्त्र, रसायन शास्त्र, गणित और अंग्रेजी, इनको क्या यहां पर अनिवार्य योग्यता इनके लिए यही है कि आपको पीजी होना चाहिए, ठीक है। भारत के किसी भी विश्वविद्यालय से आपको पीजी होना चाहिए, इसमें आपकी सामान्य सी मांगी है। उसके बाद प्रवक्ता पुरुष जीव विज्ञान के लिए अगर देखा जाए, बायोलॉजी के लिए, तो वनस्पति विज्ञान या जंतु विज्ञान में पीजी चाहिए आपको। अगर तीसरा जो इसमें है प्रवक्ता पुरुष या महिला शाखा में शिक्षा शास्त्र के लिए बात किया जाए तो मनोविज्ञान यानी साइकोलॉजी, या फिर आपका शिक्षा शास्त्र में स्नातकोत्तर पीजी के साथ साथ राजकीय या मान्यता प्राप्त प्रशिक्षण विद्यालय से एलटी डिप्लोमा, या फिर भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से शिक्षा शास्त्र में स्नातक मांगा हुआ है, इसको ध्यान रखिएगा। या फिर कहा है कि किसी भी विश्वविद्यालय में शिक्षा शास्त्र में अगर आप पीजी की डिग्री रखते हैं तो आप इसके लिए शिक्षा शास्त्र के लिए यहां एलिजिबल होंगे। उसके बाद अगर देखा जाए अगला जो पद है महिला या आपके पुरुष या महिला में प्रवक्ता के तौर पर जो हिंदी के प्रवक्ता के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं उनको क्या मांगा है, ध्यान दीजिए, इसमें आपको जरूर ध्यान देना। हिंदी विषय के लिए जो लोग अप्लाई करना चाह रहे हैं उनको इस बात को समझना है कि उनको हिंदी में तो पीजी चाहिए ही चाहिए, पीजी चाहिए हिंदी में, साथ ही साथ ग्रेजुएशन में स्नातक स्तर पर आपका संस्कृत विषय होना चाहिए। आप स्नातक स्तर तक अगर संस्कृत लिए हुए हैं तभी आप हिंदी के लिए अप्लाई कर पाएंगे, इसको ध्यान रखिएगा, बहुत जरूरी चीजें हैं, ठीक है। या फिर संस्कृत विश्वविद्यालय वाराणसी की शास्त्री परीक्षा का अगर आपके पास प्रमाण पत्र है, मान लीजिए आपने स्नातक में संस्कृत नहीं ले रखा है, आप पीजी किए हैं हिंदी से, और अगर आपने संस्कृत नहीं ले रखा है उसके साथ साथ मान लीजिए वहां पर आप जो हमारी जो है वाराणसी की संस्कृत विश्वविद्यालय है वहां से अगर आपने शास्त्री की परीक्षा का प्रमाण पत्र अपने पास रखा हुआ है तो आप यहां पर अप्लाई कर पाएंगे। तो हिंदी वालों को विशेष ध्यान रखना है कि भैया स्नातक में या तो संस्कृत होना चाहिए या शास्त्री की डिग्री होनी चाहिए, ठीक है, वाराणसी से, इसको ध्यान रखिएगा। अगली चीज इसमें है जो उर्दू के लिए आपका पद है, उर्दू के लिए पीजी ही मांगा है, उर्दू में स्नातकोत्तर होने चाहिए। और संस्कृत के लिए अगर देखा जाए तो संस्कृत में भारत द्वारा भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से संस्कृत में पीजी होना चाहिए, ठीक है, ऐसी बातें स्पष्ट हैं। उसके बाद अगर देखा जाए वाणिज्य के लिए, यानी जो कॉमर्स वाले हैं, कॉमर्स वालों के लिए इसने क्या कहा है, कॉमर्स वालों की अगर बात किया जाए तो इसमें आपका पीजी होना चाहिए, ठीक है, एमकॉम आपका धारित करते हो ये मांगा है। और गृह विज्ञान की अगर बात किया जाए तो गृह विज्ञान में इसमें ध्यान दीजिएगा, गृह विज्ञान या गृह कला में स्नातकोत्तर उपाधि होनी चाहिए, या फिर मान लीजिए जो पीजी नहीं कर रखे हैं वो इलाहाबाद विश्वविद्यालय या बड़ौदा विश्वविद्यालय में अगर गृह विज्ञान से बीएससी कर रखे हैं, या फिर मान लीजिए गृह कला से स्नातक या गृह शास्त्र जो है गृह अर्थशास्त्र विषय में इलाहाबाद विश्वविद्यालय से किसी ने स्नातक कर रखा है तो वो लोग इसके योग्य हैं। तो इस चीज को विशेष तौर पर ध्यान रखना है गृह विज्ञान वाला। और गृह विज्ञान के जितने पद हैं इस बार सिर्फ महिलाओं के लिए ही आए हैं, इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। और अगर या फिर मान लीजिए इसमें से आपको कोई डिग्री नहीं है तो आप I T college Lucknow से अगर बीएससी हैं तब भी इसके क्या है, इसके लिए आप योग्य हैं, इसको ध्यान रखिएगा, वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, इसमें अन्य चीजों की अगर बात किया जाए तो ध्यान दीजिए, अधिमानी अर्हता किसको मिलेगी, ये चीजें तब आती हैं जब आपका जो है दो लोगों के मार्क्स आपके क्या होते हैं, बराबर होते हैं, तो वहां पर देखा जाता है अधिमानी अर्हता किसको दी जाए। तो वहां पर दिया है कि अगर किसी ने राजकीय या मान्यता प्राप्त प्रशिक्षण विद्यालय से एल टी डिप्लोमा या भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से शिक्षा शास्त्र में स्नातक उपाधि कर रखी है तो उसको जो है यहां पर अधिमानी अर्हता दी जाएगी। इसके अलावा भी है जो हर जगह आपका चलता है, क्या चीजें हैं, प्रादेशिक सेना में अगर आपने कम से कम दो वर्ष तक की अवधि तक सेवा की है या फिर आपके पास एन सी सी का बी जो है प्रमाण पत्र हो तो आपको अधिमानी अर्हता में फिर से और ज्यादा वरीयता मिल जाएगी, इसको ध्यान रखिएगा। और यहां पर लिखा है गृह विज्ञान जो आपका पद है केवल महिला अभ्यर्थी पात्र हैं, इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। और एक से अधिक विषय हुए तो आवेदन करने वाले अभ्यर्थी केवल उसी एक विषय के पद के लिए अर्ह या पात्र माने जाएंगे जिसके प्रश्न पत्र की परीक्षा में वह सम्मिलित होंगे। मतलब अगर आप एक से अधिक विषय के लिए फॉर्म अप्लाई करते हैं तो आपको पेपर अलग अलग देना है, जाहिर सी बात है, ठीक है। उसके बाद आयु सीमा की बात किया जाए तो आयु सीमा ध्यान रखिएगा एक जुलाई दो हज़ार बीस को, एक जुलाई दो हज़ार बीस को मिनिमम इक्कीस साल होने चाहिए आप, ठीक है। अगर आप इस पद के लिए मान लीजिए फॉर्म डालने के इच्छुक हैं तो एक जुलाई दो हज़ार बीस, एक जुलाई से काउंट कर रहा है, इसको ध्यान रखिएगा, एक जुलाई दो हज़ार बीस से काउंटिंग चल रही है एज की, एक जुलाई दो हज़ार बीस को मिनिमम एज आपकी इक्कीस साल होनी चाहिए और जो मैक्सिमम एज लिया है वह एज आपकी कितना लिया है, चालीस साल मैक्सिमम, चालीस साल मैक्सिमम है और मिनिमम एज आपकी इक्कीस साल होनी चाहिए एक जुलाई दो हज़ार बीस को, इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। उम्र सीमा को लेकर के बहुत ज्यादा वो रहता है। उसके बाद उम्र सीमा में आपकी छूट भी दी गई है, ठीक है, इसमें छूट का भी प्रावधान किया गया है, जो तक अभी तक लोक सेवा आयोग की परीक्षाओं में देखने को मिला है वही चीजें यहां पर भी छूट के बारे में सारी चीजें हैं, इसको ध्यान रखिएगा।
साथ ही साथ इसमें छूट को लेकर के देखा जाए तो उत्तर प्रदेश में अनुसूचित जाति, ठीक है, उत्तर प्रदेश की अनुसूचित जनजाति, उत्तर प्रदेश के अन्य पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थी, वर्गीकृत खेलों के कुशल खिलाड़ी, राज्य सरकार के कर्मचारी हैं, इन सभी को छूट के बारे में विधिवत प्रावधान इसमें दिया गया है। पूरी चीजें विज्ञप्ति में आपकी स्पष्ट है और सभी को इसमें जो छूट दी जा रही है पांच साल की छूट मिल रही है, ध्यान रखिएगा पांच साल की इसमें छूट मिल रही है, इसको आपको ध्यान रखना है। उसके बाद इसमें देखिए प्रीलिम्स और मेंस होना है, ध्यान रखिएगा प्री परीक्षा और मेंस परीक्षा होनी है। पहले इंटरव्यू हो, भी होता था, अब इंटरव्यू के बारे में कोई प्रावधान नहीं हो चुका है, मतलब एक चीजें यहां पर सुधारी गई हैं। प्रारंभिक परीक्षा में जो सफल होंगे वहीं पर जो है मुख्य परीक्षा में जाएंगे भैया, बिना सफल हुए तो कोई जाएगा नहीं। और साथ ही साथ लिखा है कि वहां पर मेंस के लिए आपको फिर से एक क्या करना पड़ेगा, आवेदन करना होगा, इसको ध्यान रखिएगा। प्रीलिम्स के लिए पहले आवेदन होगा, उसके बाद मेंस के लिए होगा, वो तो होगा ही होगा, पहले तो आपका मेन जरूरी है क्या, प्रीलिम्स। उसके बाद यहां पर बोला है कि कुछ चीजें और आपको ध्यान रखनी है कि जो चीजें आप जैसे आरक्षण वगैरह का दावा पेश कर रहे हैं तो इसमें जो कुछ बताया है उस आधार पर आपके पास प्रमाण पत्र होने चाहिए, सारी चीजें होनी चाहिए, इन चीजों को आपको ध्यान रखना है। अब बढ़ते हैं कुछ और चीजों पर, इसमें ध्यान रखिएगा। वो चीजें ये क्या है कि इसमें जो इस बार लोक सेवा आयोग को देखने को मिलेगा, जो आपकी प्रीलिम्स परीक्षा है, इसमें ध्यान रखिएगा भैया, इसमें आपका पहला तो प्री आपका क्या है, प्री आपका एम सी क्यू बेस्ड का होगा। जो प्री होगा वो आपका वस्तुनिष्ठ तरीके के प्रश्न आएंगे, बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे। और इसमें दूसरी बात निगेटिव मार्किंग है, इसको जरूर ध्यान रखिएगा, इसमें निगेटिव मार्किंग है। तीसरी बात क्या महत्वपूर्ण है, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण चीजें हैं, इसीलिए इनको ध्यान दीजिए। सबसे पहली चीज तो इसमें निगेटिव मार्किंग है, आपको यह ध्यान रखना है। निगेटिव मार्किंग कितना है, निगेटिव मार्किंग आपका अगर आपने एक प्रश्न गलत कर दिया तो उस प्रश्न के गलत पर जीरो दशमलव तीन तीन अंक काटे जाएंगे, इसको ध्यान रखिएगा, जीरो दशमलव तीन तीन अंक काटे जाएंगे। दूसरी चीज एक और भी आपको ध्यान रखना है कि इसमें इस बार अलग अलग क्राइटेरिया दी है और उसी में जो प्रीलिम्स का syllabus है उसी में आपका सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण बन जाता है। इसमें अगर जैसे मुख्य परीक्षा के लिए तेरह गुना बुलाएगा, लेकिन तेरह गुना आपको तब बुलाएगा जैसे एल टी में इससे पहले हमें देखने को मिला है कि सीटें खाली चली गई, तो इसमें भी इस बार क्या किया है कि मिनिमम आपको एक परसेंटाइल लाना है, उतने परसेंटाइल तक लाएंगे तभी आयोग आपको क्या करेगा आगे उसमें मान लीजिए तेरह गुना में शामिल करने के, वो मिनिमम परसेंटाइल अलग अलग जनरल के लिए अलग है और अन्य कैटेगरी के लिए अलग किया है। इस पर बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा, उतने परसेंट आपको लाना है अगर आप चाह रहे हो कि आयोग हमको क्या करे आगे बुलाए, उतना तो कंपलसरी है, उसके बाद तो जो चीजें होंगी ही होंगी ही। ध्यान दीजिए, इसमें दो चीजें ध्यान रखनी। पहली चीज तो मैंने निगेटिव मार्किंग के बारे में बात की, दूसरी चीजें जो हमें बात करनी है उस पर ध्यान दीजिए।
क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम दक्षता मानक, ठीक है, पैंतीस परसेंट है। टोटल में आपका प्रीलिम्स जो हो रहा है उसमें पैंतीस परसेंट लाना कंपलसरी है भैया। और यहीं पर आपका प्रीलिम्स में जो आपके अदर सब्जेक्ट हैं, ठीक है, उनका रोल बढ़ जाता है, जिसके लिए टीम आपको पूरा बाकायदा अच्छे से प्रोग्राम रन कराएगी, ठीक है। टीम के द्वारा शाम तक आपको इन सारी चीजों के बारे में एक विधिवत कैसे क्या हमारी रणनीति होनी चाहिए, कैसे क्लासेज हम उपलब्ध कराएंगे, क्या चीजें बननी चाहिए, टेस्ट सीरीज कैसे होनी चाहिए, सारी चीजों के बारे में आपको शाम तक जो है अपडेट मिल जाएगा। तो अभी ये ध्यान रखना है कि जो आपके एस सी हैं और एस टी हैं, इन लोगों के लिए आपका पैंतीस परसेंट मिनिमम मार्क्स सिक्योर करना है, बहुत ज्यादा जरूरी है। और अगली चीजें क्या बोला है कि जो है इसमें ऐसे अभ्यर्थी, दूसरी चीज इसमें बोला अन्य श्रेणियों के अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम दक्षता मानक, मुख्य परीक्षा में अगर आपको शामिल होना है तो मिनिमम चालीस परसेंट लाइए, मिनिमम चालीस परसेंट अन्य कैटेगरी के लिए, एस सी और एस टी कैटेगरी के लिए आपका पैंतीस परसेंट लाना अनिवार्य है, तभी आप क्या होंगे। मान लीजिए मुख्य परीक्षा में आयोग चाहेगा तो बुलाएगा, अगर आप उतना नहीं लाते तो आप फेल हो गए पहले ही। पैंतीस परसेंट मिनिमम लाना है और चालीस परसेंट अदर कैटेगरी के लोगों को लाना है। तो इस बात पर बहुत ज्यादा गौर करिएगा। अब यहां पर आपका बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण ये चीजें हो जाती हैं। उसके बाद निगेटिव मार्किंग है, ये तो आपने ध्यान ही दे लिया कि इस बार निगेटिव मार्किंग हो चुका है, इसको बहुत अच्छे से आप लोग ध्यान जो है रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगली चीज जो इसमें दिया है कि अंतिम जो है जो चीजें हैं उसमें आपको क्या क्या करना है, कैसे अगर आप आरक्षण में छूट लेना चाह रहे हैं तो वहां पर क्या क्या चीजें चाहिए, क्योंकि आयोग के अपने स्टैंडर्ड हैं उस अनुसार आपको प्रमाण पत्र वगैरह देने होंगे, तो इनको ध्यान रखिएगा। और बाकी चीजें, ठीक है, जो स्वतंत्रता संग्राम सेनानी है उनके लिए भी यहाँ पर व्यवस्था की गई है, पूरी चीजें की बताया है यहाँ आयोग ने कि उनके किन किन लोगों को यहाँ छूट मिलेगी, ठीक है, तो इसको ध्यान रखिएगा। और साथ ही साथ इसमें हर एक चीजों के बारे, अब हम बढ़ते हैं कुछ और चीजों के बारे में जो आपका सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होता है, और वो महत्वपूर्ण होता है SYLLABUS के बारे में अब हम परिचर्चा करते हैं, ठीक है। चलिए SYLLABUS की ओर बढ़ते हैं और SYLLABUS में आपका देखते हैं कि क्या क्या चीजें इसमें आई हैं। तो यहां पर ध्यान दीजिए, SYLLABUS आपके सामने आ चुका है, अब इस पर चर्चा करते हैं। प्रारंभिक जो परीक्षा होनी है, प्रीलिम्स आपका होना है। प्रीलिम्स में अगर कुल प्रश्नों की संख्या देखी जाए तो कुल प्रश्न आपके एक सौ बीस आने हैं। प्री में कितने क्वेश्चन आएंगे, एक सौ बीस क्वेश्चन आएंगे। एक सौ बीस क्वेश्चन ये एम सी क्यू बेस्ड होंगे, ठीक है, बहुविकल्पीय होंगे। पहली जो परीक्षा होनी है प्रीलिम्स की, और इस एक सौ बीस प्रश्न में क्या, एक सौ बीस में ध्यान दीजिए अस्सी जो प्रश्न आने हैं, एक सौ बीस प्रश्न में जो अस्सी क्वेश्चन आपके आएंगे वो अस्सी क्वेश्चन आपके विषय के होंगे, जिस विषय के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। आप हिंदी के लिए अप्लाई कर रहे हैं, आप जो है संस्कृत के लिए कर रहे हैं, आप विज्ञान के लिए कर रहे हैं, आप गणित के लिए कर रहे हैं, तो वो अस्सी क्वेश्चन आपके विषय से हैं। बाकी जो चालीस क्वेश्चन बचता है, चालीस क्वेश्चन भैया जो होगा ये सामान्य अध्ययन का होगा, तो इसमें एक रोल आपका बहुत बड़ा बढ़ चुका है। मतलब सामान्य अध्ययन की जानकारी अब आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी हो चुकी है, क्योंकि एक सौ बीस में चालीस क्वेश्चन बहुत मायने रखता है, एक सौ बीस जो आपके कुल अंक हैं, इसमें इन चालीस अंकों का बहुत बड़ा योगदान होता है। तो टीम इनके लिए आपको मार्गदर्शित करती रहेगी, ठीक है। इसके लिए बाकायदा कोर्स हम चलाएंगे और जो जो आपके इसमें से विषय होंगे, जिन आप जिस विषय के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं तो आप जो है नीचे नंबर चल रहे हैं वो nine four five triple zero six double zero seven official number है, वो उस पर आप अपने विषय को लेकर के जरूर एक बार अपना नाम और आप अपने विषय को लेकर के जरूर एक बार व्हाट्सएप करिएगा, ताकि हमें पता चले कि किस विषय के अभ्यर्थी सबसे ज्यादा हैं और हम आपको आगे कोर्स उसमें उपलब्ध कराते रहें। तो ये जो चालीस क्वेश्चन है जीएस, इसका बहुत बड़ा रोल है। इसमें क्या क्या आपसे पूछेगा, तो सामान्य विज्ञान पूछेगा, भारत का इतिहास पूछेगा, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन पूछेगा, भारतीय राजतंत्र, अर्थव्यवस्था एवं संस्कृति, मतलब जो आर ओ का SYLLABUS होता था हम मोटा मोटा ऐसा समझ सकते हैं कि वही SYLLABUS है। भारतीय कृषि वाणिज्य एवं व्यापार होगा, विश्व भूगोल तथा भारत का भूगोल, प्राकृतिक संसाधन। इसके लिए हम आपको इतना जबरदस्त कंटेंट उपलब्ध कराएंगे, क्लासेस देंगे कि जो चालीस क्वेश्चन है इसमें आपका ज्यादा से ज्यादा आप अचीव कर ले जाएंगे मार्क्स, ठीक है। और अगली चीज इसमें भूगोल भी है आपका, और जो करंट की जो है इसमें करंट भी पूछेगा, सामान्य बौद्धिक तार्किक क्षमता मतलब रीजनिंग होगी। हर एक क्लासेज आपको हम उपलब्ध कराएंगे और साथ ही साथ उत्तर प्रदेश से संबंधित सवाल होंगे और गणित भी इसमें आना है, पारिस्थितिकी एवं पर्यावरण है। तो ये आपका जीएस वाला SYLLABUS हो गया जो चालीस क्वेश्चन आपके आने हैं। और अस्सी क्वेश्चन जो आपका आना है उसमें आप लोग ध्यान दीजिएगा, अस्सी क्वेश्चन आपका जो पाठ्यक्रम मुख्य परीक्षा का है, मुख्य परीक्षा के भांति ही पाठ्यक्रम अस्सी क्वेश्चन का इसमें भी होगा, लेकिन मुख्य परीक्षा आपकी रिटन है, लिखित परीक्षा है, और जो प्रीलिम्स परीक्षा है ये एम सी क्यू बेस्ड पर है, इसको जरूर ध्यान रखिएगा। तो जो इसमें अस्सी क्वेश्चन का रोल है प्रीलिम्स परीक्षा में, SYLLABUS हमारा मेंस का ही है, मतलब पढ़ना हमें शुरू से क्या है, मेंस को रख के अपने सब्जेक्ट को लेकर तैयार करना, ये बहुत अच्छा किया है आयोग ने। बाकी प्रीलिम्स में जो आपका चालीस क्वेश्चन का यहां रोल है, उस चालीस क्वेश्चन को लेकर के आपको टीम के द्वारा नोट्स अच्छे उपलब्ध कराए जाएंगे, क्लासेस दी जाएंगी, और जो विषय आपकी होगी उस विषय को आप लोग व्हाट्सएप करिएगा तो हम विषय से संबंधित भी आपको क्लासेस उपलब्ध करवाएंगे, ठीक है। अगली चीज इसमें बात किया जाए और तो ध्यान दीजिए, जो मुख्य परीक्षा है इसमें अगर बात करें तो मुख्य परीक्षा के संदर्भ में ध्यान दीजिए आप लोग, इसमें क्या क्या चीजें आपसे मांगा है इस पर अगर डिस्कस करें तो जो आपके मुख्य परीक्षा है इसमें देखिए, इसमें पहला पेपर है और दूसरा पेपर है, दो पेपर होने हैं। पहला पेपर जो आपका होना है वो दो घंटे का होना है और इसमें सौ अंक का पेपर है। दूसरा जो पेपर होना है ये वैकल्पिक विषय है, दोनों के दोनों रिटर्न होंगे, ध्यान रखिएगा। दूसरा पेपर आपका तीन घंटे का है, तीन सौ अंकों का। अच्छा, पहला जो पेपर होना है जो प्रीलिम्स वाला होना है, प्रीलिम्स वाले में ध्यान दीजिए, इसमें मैंने आपको कुल अंक नहीं बताया और समय नहीं बताया था, तो प्रीलिम्स में आपका कुल तीन सौ अंकों की परीक्षा होगी प्री में, ठीक है। प्री में कुल तीन सौ अंकों की परीक्षा है और समय जो मिलेगा आपको दो घंटे का, दो घंटे में मतलब एक सौ बीस मिनट में एक सौ बीस सवाल करने हैं। बहुत ज्यादा चैलेंजिंग है, इसमें जीएस का रोल आपका बहुत ज्यादा क्या होगा, प्रभावी होगा, इसको ध्यान रखिएगा।
इसके लिए तो हम क्लासेज आपको बहुत अच्छे नोट्स सारी चीजें उपलब्ध कराएंगे, और साथ ही साथ जो अस्सी क्वेश्चन है वो आप लोग बताइएगा तो उसके लिए भी हम आपको क्लासेज अच्छी क्लासेज उपलब्ध कराएंगे, गुणवत्तापूर्ण नोट्स, टेस्ट सीरीज सब कुछ उपलब्ध कराएंगे। उसके बाद मुख्य परीक्षा पर ध्यान दिया जाए तो मुख्य परीक्षा में जैसा कि मैंने आपको बताया कि मुख्य परीक्षा में आयोग ने यहां स्पष्ट किया है कि दो पेपर होने हैं, प्रथम और द्वितीय। जो पहला पेपर होना है सामान्य हिंदी और निबंध का है, ठीक है, और इसमें दो घंटे का समय मिलेगा, सौ अंक हैं। और जो दूसरा पेपर है आपका, जो आपकी विषय होगी जिसके आप लिए आप अप्लाई कर रहे हो, उसका होगा ये तीन घंटे का प्रश्न पत्र होगा, तीन सौ अंकों का। अब इसमें जो आपकी जो पहला पेपर सामान्य हिंदी एवं निबंध का है, इसमें ध्यान दीजिए, प्रथम खंड में सामान्य हिंदी में इसमें आपका पचास अंक रहेगा। सामान्य हिंदी इसमें दो है ना, सामान्य हिंदी एवं निबंध, तो ध्यान दीजिए इसमें जो आपका प्रथम खंड है सामान्य हिंदी का, इसमें जो चीजें अपठित गद्यांश का संक्षेपण, प्रश्न, रेखांकित अंशों की व्याख्या, उसका शीर्षक ये देना है, अनाकार्थी शब्द, विलोम शब्द, ठीक है, पर्यायवाची, तत्सम तद्भव, क्षेत्रीय शब्द भंडार, ठीक है, ये चीजें वही जो आर ओ के SYLLABUS में आपको देखने को मिलती हैं, वही चीजें हूबहू यहां देखने को मिल रही है, ठीक है, सारी चीजें लिखनी। द्वितीय खंड जो आपके प्रथम प्रश्न पत्र का है, इसमें द्वितीय खंड के तौर पर हिंदी निबंध है, और हिंदी निबंध के लिए पचास अंक है। ध्यान देना, यहां जो आपको निबंध लिखना है, छह टॉपिक दी गई है, छह टॉपिक में से किसी एक पर आपको निबंध लिखना है। साहित्य या संस्कृत से, राष्ट्रीय विकास योजनाएं या उनके क्रियान्वयन से, राष्ट्रीय या अंतरराष्ट्रीय समसामयिक समस्याएं या निदान से, या विज्ञान एवं पर्यावरण से, या प्राकृतिक आपदाएं एवं उनके निवारण से, कृषि उद्योग एवं व्यापार से। छह टॉपिक दिए हैं, छह में से आपको क्या करना है, एक हजार शब्द मैक्सिमम जो दिया है लिमिट, एक हजार शब्द शब्द जो है सीमा होनी चाहिए, उसमें आपको एक टॉपिक पर निबंध लिखना। तो सौ क्वेश्चन में सौ नंबर के जो आपका पेपर पहला है सामान्य हिंदी एवं निबंध में, उसमें पहला तो आपका वही चीजें, दूसरे पर हमें निबंध लिखना है। उसके बाद हम हम दूसरे की ओर बढ़ते हैं, तो जो ऑप्शनल सब्जेक्ट आपकी होगी, ऑप्शनल सब्जेक्ट वाली ध्यान दीजिए, मतलब जिस विषय से आप अप्लाई कर रहे हैं प्रवक्ता पद के लिए, तो इसमें ध्यान दीजिएगा, इसमें जो प्रश्न पत्रों का स्वरूप एवं विभाजन है वो कुछ इस तरीके से है। क्या कह रहा, कुल प्रश्न कितने होंगे, कुल प्रश्न आपके बीस आएंगे। टोटल प्रश्न कितने मिलने हैं, बीस, जो आपके विषय से संबंधित प्रश्न है मुख्य परीक्षा में। दूसरी चीज, इसमें तीन खंड का विभाजन किया जाएगा, ए, बी और सी, तीन खंड इसमें विभाजित होंगे। जो तीन खंड विभाजित होंगे उसमें ध्यान दीजिए, पहले वाले खंड में पांच प्रश्न होंगे, ठीक है, और इनको ढाई सौ उत्तर जो है शब्दों में आपको इनके उत्तर लिखने हैं। पहले पांच के ढाई सौ शब्दों में आपको उत्तर लिखने हैं, और हर एक प्रश्न कितने, पच्चीस अंक का है। दूसरा जो खंड होगा खंड बी, इसमें भी पांच सवाल आएंगे, ये लघु उत्तरीय टाइप के होंगे और सभी के वो आपको डेढ़ सौ शब्दों में इनको लिखना है, और ये भी हर एक जो प्रश्न होगा वो पंद्रह नंबर का होगा। और तीसरा जो खंड बन रहा है, ये दस प्रश्न अति लघु उत्तरीय आएंगे, मतलब सबके सबको पचास वर्ड में लिखना होगा, परिभाषा से संबंधित ऐसे समझ सकते हैं, और हर एक आपका दस वर्ड का है। तो जो विषय से संबंधित है उसमें बीस सवाल आपको मुख्य परीक्षा में लिखनी है, और जो आपका हिंदी जो है सामान्य हिंदी और निबंध का पेपर है, उसमें आपको पचास पचास मतलब पचास का निबंध लिखना है और पचास आपकी जो हिंदी आ रही है उनमें वर्डों को लिखना है। तो मुख्य परीक्षा आपकी उतनी ज्यादा टफ नहीं है। प्रीलिम्स पर आपको बहुत अच्छे से ध्यान देना है, उसमें जीएस के रोल को समझना है। जीएस का रोल आपका बहुत बड़ा रोल निभाएगा और वो चीजें Pariksha Plus टीम आपके साथ करेगी। इसमें बाकी मुख्य परीक्षा जो सोलह पद हैं, सोलह पदों को लेकर के यहां पर उनका सभी का SYLLABUS दिया गया है, क्योंकि सोलह तरीके के पद हैं, विषयों के पद हैं, तो उन सोलह जो है विषयों के पाठ्यक्रम मुख्य परीक्षा में दिए गए हैं कि किस विषय में आपका कहां कहां से सवाल पूछे जाएंगे। हिंदी में उसने दे रखा है क्या चीजें हैं, उसका SYLLABUS मुख्य परीक्षा। और यही चीजें सबसे बड़ा फायदा क्या है जानते हैं ना, इस बार जो मुख्य परीक्षा का आपका SYLLABUS है वही पढ़ना है आपको और उसी से प्रीलिम्स में अस्सी क्वेश्चन आने हैं और साथ ही साथ मुख्य परीक्षा में भी हमारा काम करेगा। और मुख्य परीक्षा में हमें यहां पर जो विषय से संबंधित आपका दिया हुआ है बीस क्वेश्चन आने हैं, तो बीस क्वेश्चन में भी हमारा तैयार होता रहेगा। तो मतलब अगर आप इसके लिए मान लीजिए पूरी तरीके से अभी हर एक जानकारी पा चुके तो अपने आप को पूरी तरीके से इसमें झोंक दीजिए, जितनी ऊर्जा है लगा दीजिए, क्योंकि ये पद भैया चौदह सौ तिहत्तर बहुत बड़ी भूमिका अदा करने वाले हैं। और इसमें टीम Pariksha Plus आपके साथ जो है एड़ी चोटी का जोर लगाएगी। अंग्रेजी है आपका, रसायन जो है विज्ञान है, फिर इसमें अंग्रेजी में डिवाइड किया है, सारी चीजें हैं, भौतिकी हैं, रसायन विज्ञान है, और हर एक चीजों का उसने SYLLABUS दे रखा है कि मेंस का ये SYLLABUS है और प्री में भी यही पढ़ना है तुम्हें, और यहीं से हम सवाल आपसे अस्सी क्वेश्चन प्रीलिम्स वाले पूछेंगे और मुख्य परीक्षा में बीस सवाल के उत्तर आपको यहीं से लिखने। पूरा टॉपिक वाइज इसने अलग कर दिया है। तो ये बहुत बढ़िया चीज किया है कि आपको जो मुख्य परीक्षा देनी है, मुख्य परीक्षा के हिसाब से ही आपको प्रीलिम्स तैयार करना है। ठीक है, क्लासेज वगैरह सारी चीजें हम आपको उपलब्ध कराएंगे। जो चीजें मैंने बोली हैं उन चीजों पर आप लोग ध्यान दीजिएगा। और वो क्या है कि आपको जो Pariksha Plus का ऑफिशियल नंबर नीचे चल रहा है उस पर आपको अपने विषय और अपने नाम लिख करके भेजने हैं, हमें व्हाट्सएप करने हैं, ताकि आपको क्या चीजें हो सके, हम ज्यादा से ज्यादा बच्चों के बारे में जान चुके कि हाँ आप किन पदों के अभ्यर्थी सबसे ज्यादा है, उनके लिए हम क्लासेज उपलब्ध कराते रहेंगे। ठीक है, टीम आपके लिए शुरू से अंत तक टेस्ट सीरीज, मटेरियल, हर एक चीजों पर काम करेगी। तो इसी के साथ ठीक है, जो नंबर है Pariksha Plus प्लेटफॉर्म पर जिस पर आपको सेंड करने हैं अपने जो है जो चीजें मैंने बताई हैं कि आपको अपने विषय भेजने हैं, nine four five triple zero six double zero seven पर आपको अपना नाम और आप किस विषय के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं इस चीज को लिखकर भेजना है। सारे लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, आपका नाम क्या है और आप किस विषय के लिए इस राजकीय प्रवक्ता के लिए आवेदन कर रहे हैं उसके बारे में आपको इस नंबर पर व्हाट्सएप करना है। हमें जितने ज्यादा इंफॉर्मेशन आपकी पता होगी हम उस विषय से संबंधित सबसे पहले क्लास शुरुआत करेंगे। तो इसी के साथ विराम ले रहा हूं। अगली जो आपको इंफॉर्मेशन दी जाएगी कि कैसे क्लासेज उपलब्ध करानी है, क्या चीजें हैं, उसके बारे में एक नए वीडियो के साथ मिलेंगे। तब तक मस्ती के साथ चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, Pariksha Plus प्लेटफॉर्म से जुड़े रहिए। आगे की सभी सूचनाएं आपको दी दी जाएंगी। सभी का भाई बहुत बहुत धन्यवाद।